मध्य प्रदेश के निसरपुर तहसील में इन दिनों घमंडीलाल कर्मा जनपद शिक्षा केंद्र निसरपुर तहसील के पूर्व एमडीएम प्रभारी के खिलाफ एक साजिश के तहत झूठा भ्रष्टाचार का आरोप लगाया जा रहा है और उनकी छवि को धूमिल किया जा रहा है, जिस पर जांच के बाद उनकी छवि साफ दिख रही है। कैसे, देखिए ये रिपोर्ट। विश्वस्त सूत्रों से ज्ञात हुआ है कि प्राथमिक विद्यालय मसानिया के पूर्व एचएम एवं सहारा स्व सहायता समूह के अध्यक्ष श्रीमती जानकी बाई के द्वारा एक ऑडियो एवं लिखित जिले के तमाम वरिष्ठ अधिकारियों को सौंपी और निसरपुर विकासखंड की विकासखंड शिक्षा अधिकारी जो अपनी साफ सुथरी एवं ईमानदारी के लिए जिले में परिचित है, इन्होंने शिकायत प्राप्त होते ही एक तीन सदस्य अधिकारियों का जांच दल गठित किया। इस दल में स्वयं विकासखंड शिक्षा अधिकारी एवं वरिष्ठ प्राचार्य नियुक्त किए। जांच दल के द्वारा निष्पक्ष जांच की गई एवं जांच में यह निष्कर्ष पाया गया कि सहारा स्व सहायता समूह के अध्यक्ष श्रीमती जानकी बाई एवं इनके पुत्र उनके द्वारा शिकायत की गई थी, वह झूठी और मिथ्या है। जांच अधिकारी द्वारा जांच का निष्कर्ष निकालकर श्री घमंडीलाल कर्मा को दोष मुक्त घोषित किया है। इस प्रकार एक ईमानदार, कर्तव्यनिष्ठ, साफ और स्वच्छ छवि के सहायक अध्यापक को बदनाम करने की कोशिश की गई। इस कोशिश को विश्वस्त सूत्र बताते हैं कि निसरपुर के बीआरसी एवं विकासखंड शिक्षा अधिकारी की कहीं न कहीं भूमिका रही थी। जिस प्रकार सच को आँच नहीं, उसी प्रकार घमंडी लाल कर्मा के खिलाफ झूठा ऑडियो क्लिप एवं झूठी शिकायतें समाचार पत्रों में प्रसारित की गई थी, जो कि सभी झूठी साबित हुई। घमंडीलाल कर्मा के खिलाफ जिन जिन लोगों ने षड्यंत्र रचा था, आज वही बिना शासकीय आदेश के नौकरी करने के आरोपी सिद्ध हो रहे हैं। और तो और निसरपुर के विकास खंड शिक्षा अधिकारी श्रीमती मनीषा गौतम एवं विकास खंड स्रोत समन्वयक की भूमिका भी संदिग्ध नजर आती है। कारण प्राथमिक विद्यालय मसानिया के प्रधानाध्यापक के पद पर कार्य करने वाले श्री महेश खेड़े को विकास खंड शिक्षा अधिकारी द्वारा इस पद से हटा दिया गया था, किंतु विकासखंड स्रोत समन्वयक द्वारा एक बार पुनः महेश खेड़े को प्रधान अध्यापक बना दिया गया। यह बात समझ से परे है।
जो ईजीएस गुरुजी हैं, इनकी कई साल पहले मैंने जांच की थी, क्योंकि जनप्रतिनिधियों की और प्रशासन की ओर से शिकायत मिली थी और तत्कालीन समय में जिला पंचायत में पीएससी का नोडल अधिकारी मैं ही था।
तो मेरे द्वारा जाँच की गई थी वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश पर, उनके आदेश पर, और उस जाँच में महेश खेड़े को पूरी तरह दोषी पाया गया था। शौचालय निर्माण की ज़िम्मेदारी उनको दी गई थी, लेकिन वो कार्य उन्होंने नहीं किया था और जिसके संबंध में मैंने अपना प्रतिवेदन तत्कालीन अधिकारियों को सौंप दिया था।
सर उस जाँच के बाद में आज दिनांक तक कोई भी कार्रवाई नहीं हुई विभाग के द्वारा।
वर्तमान में मैं जिला पंचायत में नहीं हूँ। मेरे द्वारा तत्समय अपनी कार्यवाही करके प्रतिवेदन वरिष्ठ अधिकारियों को सौंप दिया गया था समय सीमा में, और चूँकि अब मैं जिला पंचायत में नहीं हूँ तो वर्तमान में क्या स्थिति है उसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है।
यदि महेश खेड़े इस पद के लिए योग्य और काबिल थे तो विकासखंड शिक्षा अधिकारी द्वारा इन्हें क्यों हटाया गया, और हटाया गया तो पुनः क्यों प्रधान अध्यापक बनाया गया? इससे यह प्रतीत होता है कि महेश खेड़े और विकास खंड शिक्षा अधिकारी एवं विकास खंड स्रोत समन्वय के बीच अब सही मायने में भ्रष्टाचार का तालमेल बैठा हुआ है, जो जनता समझ गई है कि पहले पद नहीं दिया और बाद में पदस्थ किया गया, इसके बीच कुछ तो गड़बड़ है।